एमओयू पर हस्ताक्षर तो हुए, लेकिन पानी बंटवारे का क्या निर्णय होगा, कितना रेशो रहेगा Rajasthan के पास, इसको लेकर के सवाल उठ रहे हैं। और सचिन पायलट पूर्व डिप्टी सीएम वो पूछ भी रहे हैं सदन में, उन्होंने कहा कि कम से कम आप सदन के पटल पर ये बताएं कि एमओयू के अंदर है क्या, Rajasthan को ये हक का पानी क्या Rajasthan के लोगों को मिलेगा या MP को बांट दिया जाएगा ज्यादा?
देखिए, क्या ऐसा संभव है कि किसी राज्य के साथ में इस तरह का हो सके? जिस देश में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात की जाती है, क्या ऐसा संभव है? और दोनों राज्यों के माननीय मुख्यमंत्री, दोनों राज्यों के सभी अधिकार की उपस्थिति में, दोनों राज्यों के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, और उससे पहले लॉन्ग कोर्स ऑफ डेलिबरेशंस जो है इंजीनियर्स के लेवल पर हुआ है, सीडब्ल्यूसी के अधिकारियों ने बीच में बैठ करके बात की, और अभी इसकी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आएगी, आपके सामने होगा कि जो है Rajasthan को Rajasthan के हिस्से का पानी मिल रहा है, मध्य प्रदेश को मध्य प्रदेश के हिस्से का मिल रहा है। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ में कह सकता हूं कि किसी भी राज्य के साथ में किसी भी तरह का अन्याय इसके माध्यम से नहीं हो सकेगा, लेकिन उतनी जिम्मेदारी के साथ में कह सकता हूं कि दोनों राज्यों के इन सूखे प्रदेशों की तकदीर और तस्वीर इसके चलते हुए बदलने वाली है।
लेकिन एक तरफ जब मोदी सरकार ये मान करके चल रही है, दोनों राज्यों के बीच में सामंजस्य बना करके इस एमओयू पर हस्ताक्षर हुए, तो सभी को उम्मीद थी कि इस बजट के अंदर कुछ ERCP को लेकर के ये बजट का एलोकेशन हो सकेगा, लेकिन उस पर कोई बात नहीं नजर आई सर।
देखिए, अभी इसका कैबिनेट अप्रूवल बाकी है, अभी इसकी फाइनल डीपीआर पर दोनों राज्य एक बार फिर बैठ करके अपनी सहमति व्यक्त करेंगे। उस समय एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट फिर होगा, उसके बाद में एक कैबिनेट को जाएगा। कैबिनेट जैसा जो है apex committee of interlinkage of rivers जो है, नदियों को जोड़ने की जो प्रतिनिधि संस्था है, उसने इसको नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान में जिस तरह से सम्मिलित करके प्रायोरिटी लिंक के रूप में आइडेंटिफाई किया है, प्राथमिकता वाले लिंक के रूप में चिन्हित किया है, इसको कैबिनेट जो है एक प्रोजेक्ट के रूप में अप्रूव करेगी, उसके बाद में इसका बजट का प्रोविजन होगा। पहले कैसे हो सकता है?